नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपनी date of birth से एज कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं MS Excel में by using a simple formula. जैसे कि आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे हमने date of birth लिखी है और यहाँ पे इनकी एज कैलकुलेट करी है आज की डेट के अकॉर्डिंगली। तो आइए दोस्तों देखते हैं कि ये हमने कैसे किया। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, जिस जिस भी सेल्स में आपने यहाँ पे अपनी date of birth लिखनी है उसकी फॉर्मेटिंग सेट कर लेनी है। सेट करने के लिए दोस्तों आपने अपने सेल्स को सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद इस पर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद आपने जाना है यहाँ पे फॉर्मेट सेल्स में। फॉर्मेट सेल्स में जाने के बाद आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा यहाँ पे डेट का। तो यहाँ पे डेट पे क्लिक करके जिस फॉर्मेट में भी आपको डेट चाहिए वो फॉर्मेट आपने यहाँ से डेट की सिलेक्ट कर लेनी है दोस्तों। ये सिलेक्ट करने के बाद आपने ओके प्रेस करना है तो उसी फॉर्मेट में आपकी डेट्स यहाँ पे आ जाएगी। उसी ढंग से दोस्तों जिस सेल में आपने डेट कैलकुलेट करनी है या age calculate करनी है उन सेल्स को भी सिलेक्ट करना है, राइट क्लिक करना है और जाना है फॉर्मेट सेल्स में। फॉर्मेट सेल्स में जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे नंबर का एक ऑप्शन मिल जाएगा। इस नंबर के ऑप्शन पे क्लिक करना है और आपने ध्यान रखना है यहाँ पे जो डेसिमल प्लेसेस है यहाँ पे आपने ज़ीरो कर देना है और यहाँ पे जो दूसरे नंबर है मतलब वन टू थ्री फोर जो सिंपल तरीके से लिखा हुआ है उसको सिलेक्ट करके यहाँ पे ओके प्रेस कर देना है। तो नंबर का भी आपका यहाँ पे फॉर्मेटिंग सेट हो गई है, मतलब जिसमें आप age calculate करेंगे। अब आपको समझाने के लिए जो मैंने age calculate करी है मैं इसको यहाँ पे डिलीट कर देता हूँ। डिलीट करने के बाद अब मैं यहाँ पे लगाता हूँ फॉर्मूला। तो फॉर्मूला जो हम यूज़ करेंगे कैलकुलेट करने के लिए एज वो है हमारा इक्वल टू, ठीक है, और उसके बाद आपने लिखना दोस्तों डेटेड if, ठीक है, मतलब D A T E D, उसके बाद if, dated if, और उसके बाद आपने यहाँ पे ब्रैकेट लगाना है। तो जैसे ही आप यहाँ पे फॉर्मूला लिखेंगे उसके बाद नीचे भी देखेंगे लिखा हुआ यहाँ पे आ जाएगा डेटेड if. अब देखिए क्या होगा, जो आपका फर्स्ट आपने जो रेफरेंस देना है वो आपने date of birth का देना है, मतलब उस सेल का देना है जहाँ पे आपने date of birth लिखी है दोस्तों। तो आपने यहाँ पे date of birth select कर लेनी है। सिलेक्ट करने के बाद आपने यहाँ पे कॉमा लगाना है। कॉमा लगाने के बाद अब आपने जो डेट मतलब जो आपने age calculate करनी है वो आज की डेट के अकॉर्डिंगली कैलकुलेट करनी है। मतलब जैसे जैसे डेट बढ़ती रहेगी वैसे वैसे एज भी बढ़ती रहेगी खुद ऑटोमेटिकली। तो उसके लिए हम एक यूज़ करेंगे फंक्शन जो कि होता है आपका टुडे का। तो टुडे हम लिखेंगे दोस्तों ऐसे, ठीक है, और उसके बाद हम यहाँ पे दो ब्रैकेट यहाँ पे लगा देंगे। तो ये हमने टुडे का फंक्शन भी यहाँ पे लिख लिया दोस्तों। और उसके बाद अगेन हम यहाँ पे कॉमा लगाएंगे और डबल इन्वर्टेड कॉमा में हम यहाँ पे लिखेंगे वाई और डबल इन्वर्टेड कॉमा यहाँ पे क्लोज कर देंगे। अब वाई का मतलब क्या तो होता है दोस्तों कि वाई का मतलब होता है नंबर ऑफ ईयर्स, मतलब नंबर ऑफ ईयर्स हमने कैलकुलेट करने हैं date of birth से, तो हमने यहाँ पे वाई लिख दिया।
और उसके बाद हमने ब्रैकेट क्लोज करके आपने एंटर प्रेस कर देना है, तो आपकी यहाँ पे देखिए एज कैलकुलेट हो गई है। अब आपने सारे जो जितने भी सेल्स है जिसमें date of birth लिखी है सबकी age calculate करनी है, तो बहुत ही सिंपल है, आपने इस सेल पे क्लिक करना है और इसको देखिए बिल्कुल कॉर्नर में जाके दोस्तों इसको क्लिक करके नीचे ड्रैग कर लेना है, तो सारे सेल्स में आपकी age calculate हो जाएगी दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आई दोस्तों तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना। Until then good bye, take care, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।